नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। बिहार कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष akhilesh singh को लेकर विगत तीन मार्च से लगातार कांग्रेस के नेताओं के द्वारा ही सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट किया जा रहा था। हालांकि कुछ दिनों से कांग्रेस इसे इग्नोर कर रहा था, लेकिन अनुशासन समिति द्वारा जो है बड़ी कार्रवाई की गई है। बड़ी कार्रवाई करते हुए पांच नेताओं पर जो है कारण बताओ नोटिस जो है वह जारी किया गया है और यही नहीं, एक हफ्ते के अंदर जो है जवाब भी मांगा गया है। वो कौन है पांच नेता, बताते हैं आपको। बता दें, बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अनुशासन समिति के अध्यक्ष पूर्व मंत्री कृपाशंकर पाठक द्वारा पार्टी के पांच नेताओं को प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह के बारे में सोशल मीडिया पर तथ्यहीन, असत्य और अशोभनीय टिप्पणी व सामग्री डालने के कारण नोटिस जारी किया गया है। बता दें कि बिहार कांग्रेस के जिन पांच नेताओं को नोटिस जारी किया गया है, उन पर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के विरुद्ध तथ्यहीन और सत्य से परे मामले को लेकर सोशल मीडिया में सामग्री डालने का आरोप है। यही नहीं, इन नेताओं में सिद्धार्थ क्षत्रिय, प्रभात कुमार चंद्रवंशी, अरशद अब्बास आजाद, शकीलुर रहमान तथा प्रवीण शर्मा को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। सभी नेताओं को नोटिस जारी होने के बाद एक हफ्ते के अंदर जवाब भी देना होगा। अगर एक हफ्ते के अंदर जवाब नहीं दिया गया तो उन पर अनुशासनिक कार्रवाई भी की जाएगी। गौरतलब है कि बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर akhilesh singh को लेकर विगत तीन मार्चों से जो है सोशल मीडिया पर इन पांच नेताओं द्वारा आपत्तिजनक सामग्री प्रचार हेतु डाली गई थी, जिसे लेकर पार्टी के अनुशासन समिति के द्वारा इन पर कार्रवाई की जा रही है। यही नहीं, कांग्रेस का जो यह रिश्ता है वह पुराना रहा है, लगातार सुर्खियों में रहा है। बता दें कि इन दिनों भारत जोड़ो यात्रा को लेकर प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह लगातार bihar के अन्य जिलों में घूम रहे हैं और अपने पार्टी को, अपने संगठन को मजबूत भी कर रहे हैं। इसी दौरान बीते कुछ दिन पहले आप एक तस्वीर देखे होंगे जहां फुलवारी से लेकर के जब बोध गया तक भारत जोड़ो यात्रा निकली थी, उस दौरान दो नेता ही आपस में उलझ गए थे और हाथापाई की नौबत भी आ गई थी, जो तस्वीरें आप सबने देखा होगा। बता दें कि कांग्रेस लगातार सुर्खियों में रहा है और जब प्रदेश अध्यक्ष नए पद पर स्थापित हुए थे डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह, तो उन्होंने उस दौरान ही बताया था कि अपने ही पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं द्वारा जो है पार्टी को कमजोर किया जाता है और अब उसे सुधारने की जरूरत है। हालांकि अब इन पांच नेताओं पर कार्रवाई होगी तो क्या कांग्रेस आगे चल करके इन सब चीजों से परहेज करेगा या फिर कांग्रेस की एक नई तस्वीर जो है बिहार को देखने को मिल सकती है। लेकिन फिलहाल जिस चीजों को लेकर के सुर्खियों में है, यह कोई नया नहीं है, इससे पहले भी ऐसा होता रहा है। जब पूर्व प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा थे, उस दौरान भी इस तरीके की चीजें जो है वह सामने देखने को मिलती थी, चाहे वह पार्टी दफ्तर हो या फिर बिहार के अन्य जिलों से भी तस्वीरें आती थी। लेकिन अब सवाल यह उठ रहा है कि जब नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह और लगातार अपने पार्टी को, अपने संगठन को मजबूत करने में लगे हुए हैं, यही नहीं मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी मुलाकात किया। असर जो है अब कहीं ना कहीं कांग्रेस का भी बिहार में दिखने लगा है। लगातार अखिलेश प्रसाद जी है, वह मुख्यमंत्री हो या फिर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव हो, सभी के सामने अपने बातों को रख रहे हैं और बड़े ही मजबूती के साथ जो है वह रख रहे हैं। लेकिन अब जब सवाल ये है कि जब अपने ही प्रदेश अध्यक्ष पर इन नेताओं, कांग्रेस के नेताओं के द्वारा ही आपत्तिजनक जो है वह सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा रहा है, तो क्या इससे पार्टी कमजोर हो गया नहीं, ये आकलन तो आप ही कर सकते हैं, जो है जनता ही कर सकती है। लेकिन जिन पांच नेताओं पर कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है, तो क्या आगे चल करके कांग्रेस के और भी बाकी नेता जो हैं इन सब चीजों से कुरेज करेंगे या नहीं, ये तो समय तय करेगा। लेकिन फिलहाल कांग्रेस जो है एक नए विकल्प जो है तलाशने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव है और कांग्रेस भी अपनी भूमिका जो है बखूबी अदा करना चाहता है, क्योंकि सभी को इस बात से, क्योंकि कांग्रेस ही इस बात को से अवगत कराया था कि कहीं ना कहीं बिहार में कांग्रेस जो है वह कमजोर है और कांग्रेस को मजबूत करने में जो है कार्यकर्ताओं और नेताओं का ही योगदान रहता है। ऐसे में अखिलेश प्रसाद सिंह भी लगातार कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं, नेताओं से मिल रहे हैं, बैठकर बातचीत भी कर रहे हैं और समय आने पर मुख्यमंत्री से भी मुलाकात कर रहे हैं। फिलहाल जो कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है, आगे क्या प्रभाव डालता है कांग्रेस पर और साथ ही साथ आगे आने वाले समय में बाकी नेताओं पर, यह तो समय के गर्भ में है। इस खबर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक के हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और साथ ही साथ News4Nation के Facebook, Facebook पेज को जरूर फॉलो करते रहिए। धन्यवाद।